कृष्णापुर नाम का गांव रेलवे स्टेशन के पास ही था। गांव के सभी लोग खेती पर ही आधारित अपना जीवन व्यतीत कर रहे थे। उसी गांव में कीर्ति और बालू नाम के अनाथ भाई बहन रहा करते थे। बालू के जन्म के बाद ही उनके माता पिता का देहांत होने के कारण कीर्ति पर ही बालू की परवरिश की जिम्मेदारी आ गई थी। कीर्ति उम्र में छोटी थी, इसलिए कोई भी उसे कोई काम नहीं देता था। एक दिन कीर्ति काम के सिलसिले में उसी गांव के रहने वाले राजू नाम के एक आदमी के पास जाती है। राजू अंकल, बचपन में ही हमारे माता पिता का देहांत हुआ था। मैं अनाथ हूँ। मेरा एक छोटा सा भाई है। माता पिता के देहांत के बाद मेरे भाई की परवरिश की जिम्मेदारी मेरे कंधे पर आ गई है। इसीलिए अगर आप मुझे कोई काम दोगे तो उन पैसों से मैं उसकी परवरिश करूँगी। यूं विनती कर वो पूछने लगी। उस पर राजू ने कहा, क्या कहा? मैं तुम्हें काम दूं? तुम वैसे कर भी क्या सकती हो? तुम जैसी छोटी लड़की से काम करवाने का पाप मुझे नहीं लेना। तुम और किसी के पास जाकर काम मांग लेना, मैं तो नहीं दूंगा। तुम चाहोगी तो एक समय की रोटी तुम्हें खिला दूंगा, पर तुम मेरे बार अगली बार काम के लिए मत आना। उसके ऐसे कहने पर कीर्ति बहुत दुखी हुई। उसी उदासी से वो घर लौटी और भगवान से कहा, भगवान, ये कैसी परीक्षा है? घर में एक दाना अनाज नहीं और खरीदने के लिए पैसे नहीं। कम से कम काम कर पैसे कमाना चाहूँ तो कोई काम भी नहीं देता। यूं उदास हुए जा रही थी, तभी वहां पर बालू आया। दीदी, तुम ऐसे उदास क्यों हो? तुम ऐसे उदास मत रहो। तुम उदास हो जाती है तो मुझे बहुत रोना आता है। दीदी बताओ ना क्या हुआ? मत रो दीदी, बताओ ना। यूं परेशान होकर बालू ने पूछा। तब कीर्ति ने कहा, बालू, मैं कोई काम कर तुम्हारी अच्छे से परवरिश करना चाहती हूँ, पर मेरी उम्र के कारण कोई भी इस गांव में मुझे काम नहीं देना चाहता। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं तुम्हारी परवरिश कैसे करूँ, अपना घर कैसे संभालूं, बस यही सोच रही थी। कहकर दुखी हो रही थी। दीदी, तुम उदास मत हो दीदी, मेरे पास एक सुझाव है। तुम्ही ने तो कहा था ना कि माँ बाबूजी मिट्टी के खिलौने बनाकर गांव-गांव घूमकर उन्हें बेचकर अपना परिवार चलाते थे, तो क्यों ना हम भी दोनों मिट्टी के खिलौने बनाकर उसे गांव-गांव बेचकर उसे कमाकर हम हमारा घर चलाएं। उसकी बात सुन कीर्ति ने कहा, बालू, तू भले ही बहुत छोटा है पर तूने सही सुझाव दिया। हम मिट्टी के खिलौने बनाया करेंगे। हम ये काम करने लगेंगे तो हमें किसी से काम मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी और जितनी ज्यादा मेहनत करेंगे उतना हम कमा पाएंगे।
ठीक है बालू, तो कल ही से हम मिट्टी के खिलौने बनाना शुरू करेंगे। पापा जब बनाते थे तब मैं उन्हें देखा करती थी। उस समय देखा करती थी, इसलिए मिट्टी के खिलौने बनाने का मुझे थोड़ा बहुत अनुभव है। तो अभी जंगल जाकर खिलौने बनाने के लिए लगने वाली मिट्टी और तरह तरह के रंगीन फूल लेकर आना जिससे प्राकृतिक रंग बन सके। ऐसा कहकर बालू को वो जंगल की तरफ भेज देती है। तब कीर्ति खुद से कहती है, जब तक बालू खिलौने बनाने की सामग्री इकट्ठा कर लेकर आता है तब तक मैं घर में उसको बनाने की जगह बना लेती हूँ। ऐसा सोचकर वो घर के आंगन में मिट्टी के खिलौने बनाने की जगह तैयार करती है। बालू और कीर्ति ने मिलकर बहुत सुंदर से खिलौने बनाए। वो देखने में बहुत ही आकर्षणीय थे, पर उन्हें खिलौने बेचने का अनुभव नहीं था, इसलिए एक भी खिलौना नहीं बिका। तब कीर्ति ने बालू से कहा, देखा बालू, इसी को कहते हैं फूटी किस्मत। हमने रात भर इतनी मेहनत कर खिलौने बनाए, लेकिन इतने सुंदर खिलौने बनाने के बावजूद भी एक भी खिलौना नहीं बिका। अब हम क्या करें? ऐसे कीर्ति ने कहा। तभी वीर नाम का एक आदमी बालू और कीर्ति के घर आया। बेटा कीर्ति, मैंने सुना है अपने माँ बाप के विरासत से मिली मिट्टी के खिलौने तुमने बनाने शुरू किए हैं। ऐसे पूछा। तब बालू ने कहा, हाँ, हम तरह तरह के खिलौने बना रहे हैं, पर आप ये हमसे क्यों पूछ रहे हैं, क्या मैं जान सकता हूँ? ऐसा पूछने पर वीर ने कहा, मैंने उन खिलौनों को देखा है, मुझे बहुत भाग है। अगर तुम हाँ कहो तो मैं हर महीने कुछ ऑर्डर तुम्हें दूंगा। ऐसे उसने कहा। क्यों नहीं अंकल, आप अगर हमें पैसे दोगे तो ईमानदारी से आप जो कहोगे हम वही काम करेंगे। इस बात पर वीर ने कहा, तुम जानते हो ना कि गांव में एक ही रेलवे स्टेशन है, इसीलिए वहाँ पर एक भी ट्रेन नहीं रुकती। वैसे भी तुम दोनों मिट्टी के जब खिलौने बना ही लेते हो तो क्यों ना एक ट्रेन बना दो। तब कीर्ति ने कहा, हमारे पास जो चीजें उपलब्ध है उसी से हमें बनाना होगा। इतने में बालू ने कीर्ति से कहा, दीदी, ये भूखे रहने से तो अच्छा है कि जैसे वीर जी ने कहा वैसे ही हम ट्रेन बना लें। बालू ने ऐसे कहा। फिर बालू और कीर्ति ने मिलकर दिन रात एक कर एक सुंदर सा ट्रेन तैयार किया। सारे गांव को वो ट्रेन बहुत पसंद आई। वीर को भी उनकी बनाई ट्रेन बहुत पसंद आई। इस तरह उन्होंने तरह तरह के खिलौने बनाकर उससे कमाई कर अपना जीवन खुशी से यापन करने लगे। सीतापुर नाम के एक गांव में रमा नाम की एक विधवा औरत रहा करती थी। वो अपने बेटे बालू और बेटी कीर्ति के साथ रहती थी। जब उसके पति जिंदा थे तब उनके मटके का धंधा बहुत अच्छे से चलता था। हर कोई उसे प्यार से बहना और दीदी कहकर बुलाया करते थे। अब जबकि वो विधवा हो चुकी थी, कोई उसके घर की तरफ देखता नहीं था और उसे बात भी नहीं किया करता था। कोई उनके पास मटके खरीदने भी नहीं आता था। बच्चों के साथ कोई खेलता भी नहीं था। एक दिन कीर्ति ने कहा, माँ, अब तक जो हम लोगों के साथ बच्चे खेला करते थे वे अब हमारे साथ नहीं खेलते।
उन्होंने कहा कि उनके माता पिता ने उन्हें बताया कि आपने कोई पाप किया है, जिस कारण पापा ज़िंदा नहीं रहे। क्या यह सच है माँ, आपने कोई पाप किया है? ये बातें सुनकर रमा बहुत दुखी हुई। अपने दर्द को छुपाते हुए उसने आँसू बहाए। रमा को समझ में नहीं आया कि क्या और कैसे कहा जाए। तब कीर्ति ने कहा, मैंने उनसे कहा कि जहाँ तक मैं जानती हूँ, मेरे माँ ने कोई पाप नहीं किया। फिर उन्होंने कहा कि ऐसा है तो तुम्हारी माँ बाहर क्यों नहीं आती? बोलो ना माँ। इतने में बालू ने कहा, उन्होंने ये भी कहा कि तुम्हारी माँ को भला गाँव वाले फिर क्यों डांट रहे हैं? मुझे ये सुनकर बहुत बुरा लगा माँ। बालू की बात सुनकर रमा अपने दुख को नहीं दबा पाई। उसके आँसू सैलाब बनकर बाहर निकले। अपने बच्चों को गले लगाकर फूट फूट कर रोने लगी। कुछ देर बाद उसने खुद को संभाला। सही कहा तुम दोनों ने, मैंने औरत बनकर जन्म लिया, यही मेरी गलती है और इस गलती की सजा तुम दोनों भी भुगत रहे हो। रमा इससे ज़्यादा अपने बच्चों से कुछ नहीं कह पाई। कीर्ति माँ से और कुछ पूछना ही चाहती थी। अब बहुत देर हो चुकी है, जाकर सो जाओ, कल बात करेंगे। ऐसा कहकर उसने अपने बच्चों को सुला दिया। उनके पास बैठकर वो बोलने लगी, हे भगवान, ये तेरा कैसा खेल है? मेरे घर में अनाज खत्म हुआ। मेरे इस विधवा हालत को देखकर कोई मेरे पास मटका भी नहीं खरीद रहा। कल से मैं और बच्चे कैसे जिएँगे? माथे पर बिंदिया, हाथों में चूड़ियाँ, गले में मंगलसूत्र, रंग बिरंगे साड़ियों में जो लोग मुझसे बात किया करते थे, आज उन्हीं लोगों को इस बेरंग साड़ी ने दूर कर दिया। यूँ दुखी होते हुए उसने रात बिता दी। सुबह उठते ही कर्जदार माणिक उनके घर पर आया। पैसे देने के लिए जिद करने लगा। बदले में उसने मटके फोड़ दिए। माणिक यूँ आँगन में खड़ा होकर चिल्लाने लगा। दहलीज पर खड़ी रमा उससे विनती करने लगी। मैं तुम्हें समय दे भी दूँ तो तुम भला पैसे दोगी कहाँ से? बिना बिंदी के तुम बाहर निकलोगी नहीं, कहीं काम करोगी नहीं। इस बेरंग साड़ी पहने देखकर कोई तुमसे मटका भी नहीं खरीदेगा। उस पर रमा ने कहा, आप मुझे कुछ और समय दे दीजिए, मैं कुछ न कुछ कर लौटा दूँगी। ठीक है ठीक है। दिवाकर पर मुझे बहुत भरोसा था, इसलिए तुम्हें समय दे रहा हूँ। असल के साथ सूद भी देना होगा, वरना ये घर मेरे नाम करना होगा। समझी? ऐसा कहकर माणिक वहाँ से चला गया। रमा ने अपने बच्चों से कहा कि उन्हें मटके ले जाकर गाँव में घूम घूम कर बेचना होगा। तभी हम अपने घर को बचा पाएँगे, वरना वो मानिक आकर कह रहा था कि अपना घर हड़प लेगा। हम बेघर हो जाएँगे, सड़क पर रहना होगा। तुम दोनों समझ रहे हो ना? तब कीर्ति ने कहा, माँ, तुम चिंता मत करो, चाहे जो भी हो जाए, हम अपने घर को उस माणिक अंकल को लेने नहीं देंगे।
ऐसा कहकर दोनों ने एक एक टोकरी मटकों से भरी हुई उठाई और गांव में बेचने चले गए। मटके ले लो मटके, एकदम मजबूत वाले मटके, कम दाम में अच्छे वाले मजबूत मटके, गर्मी के दिनों में ठंडा पानी और ठंड के दिनों में गर्म पानी देने वाले मटके। इस तरह दोनों गांव में सुबह से लेकर शाम तक घूमते रहे, पर उनका एक भी मटका बिका नहीं। वे दोनों निराश होकर पैर के दर्द के साथ वापस लौटे। उन दोनों को धीरज देकर खाना खिलाकर रमा ने उनको सुला दिया। वो रात बीत गई। अगली सुबह कीर्ति ने कहा, बालू, हमारे मटके कोई भी खरीद नहीं रहा ना? क्यों ना हम उस मिट्टी से साइकिल, मोटर, कार बनाए, जिससे शायद लोग उसे लेना चाहें। तब बालू ने कहा, हाँ दीदी, हम उस मिट्टी से साइकिल, बाइक बनाकर बेचेंगे। अगर लोगों को अच्छा लगा तो धनी लोगों के लिए एरोप्लेन बनाएंगे, फिर उसे बेचकर हम मानिक अंकल को पैसे दे देंगे। तब कीर्ति ने कहा, हाँ, तब ये घर हमारा ही रहेगा, कोई नहीं लेगा। बच्चों के सुझाव को सुन थोड़ा आश्चर्य तो हुआ रमा को, फिर भी उन्हें उसने प्रोत्साहित किया। फिर बच्चों ने मिट्टी से बाइक बनानी शुरू की और घर के सामने कतार लगाई। सड़क पर जा रहे लोगों ने उन बाइक को देखा और कुछ पैसे देकर बाइक खरीदी। इस तरह उन्होंने पैसे माँ को दिए। पति के देहांत के बाद पहली बार ही रमा ने इतने पैसे देखे थे, वो बहुत खुश हुई। फिर बच्चों ने हवाई जहाज बनाना शुरू किया। दिया हुआ समय खत्म होने पर मानिक पैसे लेने घर आया। उसने बच्चों को हवाई जहाज बनाते हुए देखा। इस हवाई जहाज को बनाने के बाद मुझे दे देना, मैं तुम्हारा कर्ज माफ कर देता हूँ और तुम्हारे जरूरत के पैसे भी दिया करूँगा। बच्चों ने हामी भरी, जिससे मानिक वहाँ से चला गया। दो दिनों में हवाई जहाज बनकर तैयार हुआ। मानिक ने आकर कहा कि वे अब कर्ज मुक्त हो गए। मानिक जहाज लेकर चला गया। वो ये भूल गया था कि वो मिट्टी का बना हुआ है, पानी में या बारिश में भीगकर वो पिघल सकता है। उसने जल्दबाजी में बारिश होते हुए भी हवाई जहाज उड़ाया और होना क्या था, बारिश के पानी में भीगकर हवाई जहाज पिघल गया, जिससे धनवान मनी पानी में डूब जाता है। उसको अपने गलती का एहसास हुआ। उस दिन से वो अच्छे से रहने लगा। अपनी होशियारी और विवेकता से उस माणिक से घर को छुड़ाने के लिए माँ बहुत खुश हुई और अपने बच्चों की सराहना करने लगी।